केरा साड़े सार्यां दे आले द्वाले एक सुरख्या केरा हुंदा है जिड़ा लगपग ती इंच हुंदा है इस केरे अंदर कोई साड़ी मर्जी नाली दाखल हो सकता है जद वसी किसे नू गल्वकडी पौंदे हैं ताँ उसनों इसकेरे अंदर लेयाओंदे हैं। ओ अजनबीली रेंदा साड़ा प्यारा हो जांदा है। इमें साड़े आले द्वाले एक उर्जा चक्कर हुनदा है। जिस कारण करके कदे सानूं कोई बहुत प्यारा लगदा है। कदी उस तो डर लगदा है। ए उर्जा चक्कर साड़े आले द्वाले नूं सुखामा, जहां तनावपूरन बनोंदा है। इक बोड़ थले एक सादू रेंदा से, समधी लोंदा से, पूजा करता से। पंचियो दे मोडे आते सिर्थे बैजांदे सन। ते आले द्वाले विचर दे रंदे सन। उना पंचियां दी होंद नाल सादू दी इक आगर्ता विच कोई विगन नहीं सी पैंदा। उपंचियो सादू दा प्रवार सन। इक दिन इक लड़का आया, सादू दे आले द्वाले मंडलों दे पंचि वेके, उसने सादू नू इक पंचि फड के देन लिया क्या। सादू ने क्या, कल फडांगा, तु कल ले नाई। अगले दिन सादू ने समधी ता लाई नहीं सी। पंचि फड़न वास्ते एक खा मिटियां हुया सन। कोई पंचि नेडे ना आया, क्योंकि उसने उर्जा दा सुबा बदलिया हुया सी। उसने बैठन विच समधी दी सुहिर्दता नहीं सी। स्वारत दा बोल बाला सी। सो पंचि दूर हीरे। दोशी इक इस्तरी दे कतल दे मुकदमे विच पुलेस पंच व्यक्तियानू दोशी सिद कर रही सी। दोशी सिद करन दा आधार कतल कोई औरत दा मरन समे दा ब्यान सी। जिस्विच यक मुष्ट, गौर तलब, शमूलियत, इस्तगासा, पेशावराना, निमंदर्ज, उप्रोकत, काइदा कनून, मुल्जम, मजलूम, मगरब, इरादा कतलाद शब्द लिखे हुए सन। मुकदमे दा फैसला सुनोनियां जाजने क्या, कि मर रही इस्तरी ये हुजे शबद नहीं बोल दी। ये उस्तरी दा ब्यान नहीं, पुलिस दा अपना कड़या हुए ब्यान है, ते पंजे दोशी बरी कर दित्ते। खत, इक खत मिलिया है, जिस विच दोई शबद हन, बेवकूफ, उल्लू। अजे खत ता कई वेखे हन, जिना विच खत दी इबारत लिखी हुंदी है, पर लिखन वड़ा अपना ना लिखना पुल जान्द है। पर इस खत वांग, कदे कदाई कोई खत अजे आवी आजन्द है, जिस विच खत लिखन वड़ा अपना नांता लिखतन्द है, पर खत दी इबारत लिखने पुल जान्द है। लंगर संकट वाड़ी कोई स्थिती हुवे, देश दे किसे हिसे विच पुचालावे, तबाई मचे सिख लंगर लौने आउंदे हैं। उन्ज सिखा विच एका काटी हुँदा है, पर लंगर दे मामले विच पूरण एका हुँदा है, कोई विगन नहीं पौन्दा सारे सह्योग दिन्दी हन। सिख लंगर चकन वाड़े आंदा पेटी नी पर दे, उन लंगर चकन वाड़े दी नियत वीर जौन्दी हन। जिन्ना चिर लंगर लगदे रेंगे, सिख तर्म काइम रहेगा। एक अजया वरतार है, जिड़ा केवल सिख तर्म विच है, इसमू अपनों दा होर तर्मा ने बड़ा यतन कीता, पर कोई सफल नहीं हुआ, क्योंके एक गुरूदा लंगर हुदा है। पंजाव इच मादी दाल नू लंगर वाली दाल किया जान्द है। इक व्यक्ती रोज लंगर चकदा सी, रोज मादी दाल फंदी सी, चौत्थेक दिनों ने पुछया, तुसी दाल क्यों नी बदल दे? उनू दस्या गया, एथे दाल उही रन्दी है, चकन वाली बदल दे ह लंगर वही रन्द है, पंगत बदल दी रन्दी है। मैं गुर्द्वारा सुदार लेर दा एहम मोर्चा सी। इस मोर्चे ली अकाल तक तमरिस सर्तों 211 सिंगां दा शीहिदी जथा चल्दा सी, जेड़ा पैदल चल्दा चल्दा जैतों पहुंच दियां हजारां दा जथा बन जन्दा सी। एपंजाबी पतरकारी दावी सुनेरी यूग सी, जदों हजारां लोका ने गुर्मखी इसली पढ़नी सिखी ताके ओपंजाबी अखबार पढ़ सकन। चबाल पिंड दे दो प्रा इकजया शिहिदी जथा लेके गई सन। जैतों पॉंचन ते चबाल प्रामा ने हजारां व्यक्तियां विच्चों दो हजार सिंगां दी शहिदीयां पॉंड ले चोन कीती। अंग्रेजा ने जथे नू रोकनली माल गड़ी खड़ी करके पुलिस राइं माल गड़ी दे डब्यां दे ओले वेच मोर्चा लाया हुयासी। इवो समासी जथो सेंग शहिदी ले जांदे सन ते शहिद हुंदे सन। जब आलप्रामा ने जथो अंग्रेजां दा माल गड़ी वला पैंतड़ा वेख्या ता 2000 सिंगा नू दो दो सौदे दस जथे आंच वंड के संबोधन कर दियां क्या। हर हालत विच शांत मही रेना है तो अड़े सेरांते कफन बनने हुई हाँ शूट वटके गड़ीवल दोडना है किसे ने पिछे नहीं वेखना किसे ने रुकना नहीं गोलियां लगणगियां गोलियां दी पहली बचाडनाल जो सिंग शहीद होन किसे ने उना ली रुकना नहीं, बंदूक विच अगली गोडी पर नहीं देनी, गोडी वांग अग्गी वदने, ते सब रुकावड़ां पार कर जानी हैं, गुरु गोबिन सिंग दा बाज उडारियां ला रहे हैं, गुरु गोबिन सिंग आप निगरानी कर रहे हैं, इस सुपरांत शिहीदी जथे सफलताली अर्दास किती गई, एक अटना वापर जैतों विच रही सी, परियों लाग रहा सी, जिवें अनंदपूर साइब दोहराया जा रहा सी, चबाल प्रामांदी उबारे हुए सिंगांदा जोश्वेक के, अंग्रेजाने गोडे टेक दिते, मोर्चा फते हो गया सी, एक पंडत ने रा जान देक लड़के नू वड़े पार्क दारस्ता पुछिया, लड़के ने क्या, बिलकुल नेड़े है, किसे तु पुच्छन दी लोड नहीं, सिद्धे जाके सज्जे मुड़ जना, पार्क दिस पाएगा, पंडत ने उधी सूझ बूझ तो परसन होके पुछिया, तु जान दें मैं कौन हो, बच्छे ने क्या, नहीं, मैं परसिध हरी परशाद चत्रुवे दी है, उस पार्क विच अज मेरा वख्यान है, तु ही आवी, मैं तनू स्वर्ग दारा दसांगा, बच्छे ने क्या, पार्क दारस्ता ता तो नूँ पता नहीं, लोग परेशान हन, स्वेरे अखबारां सतौंदियां हन, शामनू टेलिविजन उत्ते जुर्मां दे समाचार ड्रौंदे हन, हर कोई ठक्या हुया, चिंतित ते मायूस है, किसे ने पुछिया, अराम करना चौंदा, किते जमा, ज्वाब मिलिया, किदरे जान दी लोड नहीं, अपने कार्वीची अराम किता जा सकता है, अखबार बंद कर दियो, टेलिफोन स्विच ओफ कर दियो, कंप्यूटर परे राख दियो, टेलिविजन दा प्लग कर दियो, अराम शुरू हो जाएगा, पर जोके मनुखनों परेशान होन दी इनी आदत पैगी है, कि ओ अराम त तंदे विच ए आम गाले कि शुरू विच लम्मा आर्षा कोई गाक जा क्लाइंट या मुकदमा नहीं ओंदा, एक नमा वकील सारा सारा दिन गाक नू डीकदा रेंदा सी, पतनी स्कूल अद्यापका सी, जड़ी नेडले पेंडदे स्कूल विच लगी होई सी, पतनी ने क् विच ले रेंदेओ, मैनू स्कूल ही छड़ाया करो, वकील पती अपनी पतनी नू स्कूल छड़न जान लग प्या, पिछों जेक वदे कोई गाक ओंदा, पुछदा कित्थे हैं, जयो जा वकील होंदा है, हो जय यो दा मुन्शी होंदा है, मुन्शी दास्ता, पतनी नू स पतनी नू स्कूल तो कारलियाओं ले जान लग प्या, जेडा क्लाइन्ट होंदा, पुछदा कित्थे हैं, कई नमे वकील आंदा सांजा मुन्शी केंदा, पतनी नू स्कूल लेंग गई हैं, वो वकील साब पतनी नू स्कूल ले जान लेओं वीच सफल सन, पर वकालत उसे चे सफल होगे समझ एक राजकुमार नूँ एक लड़की नाल प्यार फो गया ते उसने उस लड़की नाल व्या करवोना चाया पर लड़की दे पिता ने किसी पुराणे गिले शिक्वे कारण राजे दे पुत्तर नाल रिष्टा करन तो इनकार कर देता राजे ने अपने मंत्री पे जे आप गया पर ना हा ना बणी इलाके दे थानेदार नूँ पता लगा उसने वी पिता नू रिष्टा करन ली मनोण दे यतन कीता पर नू नहीं करी गया थानेदार ने उसनू चंगा कुटापा चाड़ेया कुटापे मगरों लड़की दे पिता ने किया महराज मैं समझ गया मैं रिष्टा करन ली त्यार हा थानेदार ने किया राजा आप तेरे को लाया तू नहीं समझ गया उन तू एनी जल्दी के मैं समझ गया ते रिष्टा करन ली त्यार हो गया लड़की दे पिता ने क्या जनाब जिमें तुसी समझाया मैंनू पहला किसे ने इन्नी चंगी तरह समझाया ही नहीं इसे करके मैं समझ गया वफादार एक संगीत प्रोग्राम होना सी पुत्र ने पूरी त्यारी किती हुए सी पिता ने रियाज अभियाज करवा के वेख्या परवानगी दिन्दे आंक्या अपनी कला प्रग्टाउनी है सुरोतियानू पर बावत करंदा यतन नहीं करना अपनी कला प्रग्टावेंगा सुरोतियान दे सोज स्वाद दापदर उच्चा चुक्या जाएगा जे स्रोत्यानु पर बावत करंदा यतन करेंगा, ता कलादा पदर नीवा, होर नीवा हुन्दा जाएगा स्रोत्य तैनु अपने पिछे लालेंगे, तित्तु गुवाच जाएंगा तेरी वफादारी केवल अपनी कलाप्रती हुनीं चाई दिये वड़े कलाकार अपनी कलाप्रती वफादार हुन्दे हन तानवाद